नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ चटपटी आलू प्याज की बहुत ही बढ़िया सी सब्जी। देखिए ये चटपटी लगती है, इसे आप रोटी, पराठे, खिचड़ी सभी के साथ ले सकते हैं। कभी देखिए घर पर दाल चावल बन रहा है तो साइड में आप ये चटपटे आलू प्याज बना लीजिए, आपको खाने में इतना मज़ा आ जाएगा। और वैसे जो हम आलू प्याज बनाते हैं ना, उससे ये थोड़े से अलग है, तो आपको खाने में भी मज़ा आएगा। उसके लिए आप देख सकते हैं मैंने गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है और इसमें मैंने डाल दिए एक चम्मच तेल। जैसे ही गर्म हो जाए तो एक चौथाई चम्मच राई डाल दें। राई जब इस तरह से चटकना शुरू कर दें तो दो से तीन हरी मिर्ची और एक से दो सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। इसे हम अच्छे से भूनेंगे थोड़ा सा। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिए थे आलू। तकरीबन मैंने पाँच से छः आलू लिए थे, बड़े साइज़ के, छोटे तो आप इसे ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसे मैंने लंबा पतला पतला काट लिया था छिलके के साथ ही। अब इसे हम ढककर धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो यहाँ पर तकरीबन चार से पाँच मिनट हो गए तो ढक्कन को मैंने हटा लिया है और आलू को अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं आलू क्रिस्पी भी हो गए। तो अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसे हम फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मिक्स करने के बाद ना, अब यहाँ पर मैंने ले लिए थे दो से तीन प्याज, जिसे मैंने इस तरह से छील कर गोल गोल टुकड़ों में काट लिया। तो प्याज भी डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सच बता रही हूँ ये सब्ज़ी इतनी बढ़िया लगती है ना। यहाँ पर देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे ढककर हम बिल्कुल धीमी आंच पर चार से पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो गए हैं और देखिए प्याज और आलू दोनों अच्छे से पक गए हैं। तो अब हम आंच को तेज़ कर लेंगे, यानी कि हाई फ्लेम कर लीजिए। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर। चटपटे बनाने ना इसीलिए। अगर आपके पास आमचूर का पाउडर अवेलेबल नहीं है तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो बस अच्छे से मिक्स करते जाए और इसे दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही पकाए तेज़ आंच पर। उसके बाद इसके अंदर आपको डाल देना है थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे अच्छे से मिक्स करते जाना है। और ये खाने में इतनी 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 मज़ेदार लगती है, इतनी चटपटी लगती है ना। तो ये आलू प्याज बनाना तो बनता है, चटपटे हैं, मज़ेदार है। देखिए जितना हो सके ना आलू को लंबा कट करें और साथ ही साथ थोड़ा सा पतला, तो वो खाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो ट्राई कीजिए इसे रोटी, पराठे या दाल चावल या खिचड़ी के साथ। और मुझे कमेंट्स बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.